राम राम दोस्तों क्या हाल चाल तो गुरु आज मैं आपको मेरी पहली नजर का प्यार क्रश बाबु सोना जादू टोना ब्लैक मैजिक वशिकरन बच्चों की पढ़ाई शादी की टेंशन और आपकी भागी हुई बीबी को आखिर घर वापस कैसे लाये जाए जैसे समस्या का समदान निकालेगे सीज नौट अधर देन वन एन ओल्ली नीधी चोधरी चल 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 तो चलो न मुद्धी की बात करते हैं और महिला है गाली देने से विवाद हो सकता है तो शरीफों की तरह इनको रोष्ट करते हैं बात करेंगे सोचेंगे आप उसकी पावर्स को और बढ़ा रहे है सुनो नहीं बूल सकते हैं तुमको और अगर मेरे सोचने और याद करने से कल अगर तुम गलती से कैप्टन मार्बल भी बन जाओ एनरजी के डबल होने से फिर भी मुझे घंटा फरक नहीं पड़ता अरे कुछ सोचते ही रहते हैं stress, anxiety, depression, overthinking, fear रहता है कापी अगर आपके कोई चीज फसी हुई है और if you are stuck in some kind of situation आपको लगता है मैं situation से बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ, कहां फस गया हूँ, move on नहीं कल पा रहा हूँ, पैसा अटक गया है, ये काम रुप गया है तो मैं प्लीज बताओ ना कि मेरे समस्या और उल्जन बरी इस जिन्दिगी को आकिर आपके समधान की कौन सी घुट्टी पिलाओ कि जिसके सेवन मातर ही मेरे सारे दुख दर्द का इंस्टेंट घपा घप हो जाए अपने बेट के सामने आप जब सुबा सोकर उटते हैं तो कुछ ऐसी चीज लगाइगे जिसको देखते ही आप खुश हो जाए अब देखो गुरू नीदी मैमने कहा है अगर सुबा उटकर ऐसा करने का मतलब करने का अपने बेट के सामने आप जब सुबा सोकर उटते हैं तो कुछ ऐसी चीज लगाइगे जिसको देखते ही आप खुश हो जाए आप अपनी एफिरमेशन स्प्रेम करा आखे लगाए सक्सेस के लिए साउथ डिरेक्शन होता है और साउथ को रूल करता है मार्स तो आप मार्स से जुड़े भी चीज़े साउथ में लगा सकते हैं जैसे आप उस वाल को रेड़ पेंट कर सकते हैं रेड फ्लार्श लगा सकते हैं रेड कर्टेस लगा सकते हैं या फिर रेड ब और इसकी कुछ ड्रॉप्स आप नहाने के बाद ऐसे करना देक के पास यहां और टाइम के साथ आप देखेंगे कि आपके पार्टनर में चेंजिस आने लगेंगे पर मैं मुझे किसी और का नहीं सिर्फ आपका प्यार मंगता है तो प्लीज को यह ऐसा असरदार टोटका बताओ कि जिसके इस्तमाल मात रही आप मेरी और भागती चली आओ अप रोज पॉड्ट सा क्रिस्टल अपने पास रख सकते है यह हमारे हार चक्रा को ओपन करके हमें लफ को अट्राग करने में थार्म करता है हमें हील करता है तो भईया अब तक आप निधी मैम का यातरंगी गुरू मावला अवतार देखकर समझ ही गए होंगे कि सोशल मीडिया पे इंसान का टेलेंटेड नहीं सिर्फ और सिर्फ खुबसूरत होना जरूरी है तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हो कि फ्री टाइम में ग्यान पिलने के बाद आखिरकार अपने बिजी सेडियूल में मैम आखिर करती क्या है ओहो अरे बसकर पगली अब इस बेचारी की जान लेगी क्या बोले तो वहाँ घर पे ग्यान का जलसा और यहां क्लब में यह जो हलका हलका सुरूर है यह तेरी नजरों का यह कुसूर है के शराब पीना सिखा दिया मजा आया अरे मैम यह किस लाइन में आ गई है आप कुछ दिर पहले तो आप ग्यान की बड़ी-बड़ी बाते पेल रही थी और हमने तो यह भी मान लिया था कि इंस्ट्राग्राम को पॉन हब से ग्यान हब सिर्फ यही ललकी बना सकती है मगर किसे पता था कि दिन के उजाले में मेडिटेशन करने वाली बन्दी रात के अंधेरे में सीला की जवाने पे नास्ती है तो हमारे समाज पर इसका क्या असर होगा मैं पहले तो आप अपना ये मूद होकर आओ एक तो फिल्टर उपर से चार किलो मेक अप और पता ने आखों के किनारे आपने ये रेड रेड क्या लगा रखा है और अगर गलती से भी आपी के मौले के मासुम बच्चों ने आपका ये अतरंगी चारा देख लिया ना तो पैंट गीली हो जाएगी तेरी गीली आप एक पेपर पे अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है उसको लिख लीजे आपको किसी भी बात से हर्ट हुआ है कोई पेइन है आप मूव ओन होना चाहते है या आपकी कोई बुरी आदत है और उस पेपर को भी जला दीजे इस इंटेंशन के साथ कि जैसे ये पेपर जलके र शुक्र यानि कि वीनस से हमारी लग्जिरी हमारी वेल्थ हमारी ब्यूटी हमारी लव लाइफ हम कितने अट्राक्टिव है ये साली चीजे देखी जाते है आपके लाइफ में जो औरते हैं उनके साथ आप रिलेशन्स अच्छे बनाके रखिया हा मैम वो वो सब तो ठीक है मगर मेरे इस हॉस्पिटल के सर्टिफिकेट के हिसाब से मेरा जैन्म शुक्र को नहीं शनी बार को हुआ था लेकिन सुनकर बहुत अच्छा लगा